तो स्वागत है आप सभी का। और जैसा कि हम बात कर रहे हैं अभी, आजकल अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। तो आज के इस भाग में हम बात करेंगे त वर्ग में जो भी शब्द आते हैं उसके बारे में। इसमें त से, था से, द से और ध, साथ ही ना से जो भी शब्द आते हैं उनके बारे में आज हम बात करेंगे। तो शुरू करते हैं। इसमें सबसे पहले है तत्कालीन। जी तो तत्कालीन का है उसी समय का। इसी तरह दूसरा है इसमें त्याज्य। तो त्याज्य का है जिसे त्याग देना उचित हो। आगे है इसमें त्याग पत्र। तो त्याग पत्र का है किसी पद अथवा सेवा से मुक्ति का पत्र। इसी तरह इसमें अब आगे है तटस्थ। तो तटस्थ का है किसी भी पक्ष का समर्थन न करने वाला। इसमें क्या होता है, मान लीजिए दो पक्ष है तो क्या करते हैं, न इसका पक्ष लेते हैं, न पहले का न दूसरे का। वो जो तटस्थ इंसान होता है वो किसी की तरफ झुकाव नहीं होता उसका, वो दोनों तरफ से तटस्थ तटस्थ होता है। इसी तरह अब इसमें आगे है तर्काभास। तर्काभास का है ऐसा तर्क जो देखने पर ठीक प्रतीत होता हो लेकिन वैसा ना हो, ठीक है। अब आगे है इसमें त्रिकालज्ञ। तो त्रिकालज्ञ का है तीन कालों की बात जानने वाला, ठीक है। इसमें आगे है त्रिकुटी। तो त्रिकुटी का है भौहों के बीच का ऊपरी भाग। अब आगे है इसमें त्रिगुण। तो त्रिगुण का है इसमें तीन गुण जो होते हैं, सत्वगुण, रजोगुण और तमोगुण, ठीक है। और इसी में आगे है अब त्रिपात। तो इसका है दैहिक, दैविक व भौतिक ताप का ताप या कष्ट। इसी तरह अब इसमें आगे है त्रिदोष। तो त्रिदोष का है वात, पित्त व कफ। आगे है इसमें त्रिफला। त्रिफला का है आंवला, हर्र व बहेड़ा। आगे है त्रियुगी। त्रियुगी का है तीन युगों में होने वाला, ओके। अब आगे है इसमें त्रिवेणी। त्रिवेणी का है तीन नदियों का संगम। अब है इसमें आगे त्रिलोक। तो त्रिलोक का है तीन नदी, त्रिलोक का है तीन लोकों का समूह। और त्रिलोक को अब आगे है इसमें त्रिलोक, त्रिभुवन या त्रिलोक। तो इसका है स्वर्ग। जो त्रिलोक है जिनको कहा जाता है वो ये है स्वर्गलोक, मृत्युलोक और पाताल लोक। ये त्रिभुवन या त्रिलोक कहलाते हैं। अब इसमें आगे है त्रिविध, त्रिविध वायु, ठीक है। अब इसमें है शीतल, मंद व सुगंधित वायु।
और अगला है इसमें तार्किक। तो तार्किक का है जो तर्क योग्य हो, तार्किक कहलाता है। आगे है इसमें अब तितृषा। तो तितृषा का है तैरने की इच्छा। आगे है इसमें तकावी। तो तकावी का है ऋण के रूप में आर्थिक सहायता। तो तकावी को ऋण के रूप में भी जानते हैं। और अगला है इसमें तानाशाही। तो तानाशाही का है एक व्यक्ति द्वारा चलाई जाने वाली शासन प्रणाली। इसी में अब आगे है तस्कर। तस्कर का है चोरी छिपे चुंगी शुल्क आदि दिए बिना माल लाकर बेचने वाला। इसमें क्या होता है तस्कर में कि जो तस्कर लोग होते हैं वो चोरी छुपे अपना माल मंगाते हैं और उस पर चुंगी नहीं देते सरकार को और अपना माल बेचते हैं और जो भी मुनाफा होता है वो सिर्फ उन्हीं का होता है, इसमें सरकार को कोई टैक्स वगैरह नहीं देते ये लोग। आगे है तर्कसंगत। तो तर्कसंगत का है जो तर्क के आधार पर सही सिद्ध हो, ठीक है। इसी तरह अब इसमें आगे है, आगे है तर्कसम्मत। तो तर्कसम्मत का है तर्क के द्वारा जो माना गया हो। इसी में अब आगे है तटस्थ या गुट निरपेक्ष। तो इसका है विवाद या गुट गुटबंदी से अलग रहने वाला। जैसा मैंने पहले बताया था कि इसमें क्या होता है, दो पार्टी अगर है, मान लेते हैं दो पार्टी है, तो जो कोई इंसान है तो वो दोनों में से किसी पार्टी में नहीं जाता, वो बल्कि तटस्थ रहता है, अलग रहता है, उन दोनों से खुद को अलग रखता है। अब है, अब आगे है इसमें त्यागपत्र। तो त्यागपत्र है, पत्र का है कोई काम या पद छोड़ने के लिए लिखा गया त्याग, त्यागपत्र कहलाता है। मतलब कोई काम है या पद है उसको छोड़ने के लिए जो लिखा पत्र लिखा जाता है उसको त्यागपत्र कहते हैं। आगे है इसमें त्रिवेदी। तो त्रिवेदी का है तीन वेदों को जानने वाला। इसी तरह आगे है इसमें त्रिकालदर्शी। तो त्रिकालदर्शी का है तीने, तीनों कालों को देखने वाला। आगे है इसमें त्रिगा, त्रिकालज्ञ। तो इसका है तीन कालों को जानने वाला। इसमें त में जो आखिरी है वो है त्रिगुणातीत। तो त्रिगुणातीत का है जो तीन गुणों, सतोगुण, जैसा कि मैंने पहले बताया था, सतोगुण, रजोगुण और तमोगुण से परे हो। अब, अब देखते हैं हम इसमें आगे था से जो शब्द बनते हैं उसके बारे में। तो इसमें सबसे पहले है थक्का, था में। तो थक्का का है कि जमी हुई गाढ़ी चीज़ जो मोटी, जो कोई चीज़ जम जाती है, जमने के बाद जो मोटी तह बन जाती है उसको थक्का कहते हैं। जैसे क्या होता है कि कभी अगर कट लग जाए हाथों में तो देखते हैं हम कि कटने के बाद थोड़ी देर बाद खून का थक्का जम जाता है। इसी तरह और भी कोई चीज़ हो, जैसे, जैसे कुछ दूध से दही बनाते हैं तो दही बनाने के प्रोसेस में दही बाद में जब दूध दही बन जाता है तो वो थक्का की तरह जम जाता है। इसी तरह अब आगे है इसमें थान तो थान का है चौपायों के बांधने का स्थान। जो भी चौपाए होते हैं, जो जानवर होते हैं, जैसे गाय हो गए, बैल हो गए, उनको बांधने के स्थान को थान कहते हैं। आगे है इसमें एक और है, थान ही है, इसका है कुछ निश्चित लंबाई का कपड़ा। अब आगे है इसमें थाना तो थाना का है पुलिस की बड़ी चौकी। आगे है इसमें थानेदार तो थानेदार का है थाने का प्रधान अधिकारी जो होता है उनको हम थानेदार कहते हैं। आगे है इसमें थाती या धरोहर या अमानत, इसका है किसी के पास रखी हुई दूसरे की वस्तु। तो ये था थ का। अब आगे हम देखते हैं द में जो शब्द आते हैं उसके बारे में। तो इसमें सबसे पहले है दत्तचित्त, तो इसका है जिसने किसी विषय में मन लगा लिया हो। अब आगे है दल बदलू, तो दल बदलू का है एक राजनीतिक दल को छोड़कर दूसरे दल में शामिल होने वाला, जैसा कि अभी काफ़ी ये चर्चा में है और महाराष्ट्र में जो हो रहा है, जैसे एकनाथ शिंदे हैं वो शिवसेना छोड़ के अभी भाजपा में जा रही है, तो ये दल बदल जो है उसमें आता है, दल बदल कानून जो है उसमें, इसी को दल बदलू भी कहते हैं। और आगे है इसमें दंपत्ति, तो दंपत्ति का है पति पत्नी का जोड़ा। आगे है इसमें दर्जी, तो दर्जी का है कपड़ा सीने का व्यवसाय करने वाला। अगला है इसमें दशक, तो दशक का है दस वर्षों का समय। आगे है इसमें दशानन, तो दशानन का है जिसके दस आनन या मुख हो, जैसे कि रावण, रावण को दशानन भी कहते हैं। आगे है इसमें दार्शनिक, तो दार्शनिक का है जो दर्शन शास्त्र का ज्ञाता हो, और इंग्लिश से इसको फिलोसफर भी कहते हैं, समझने में इजी होगा। आगे है इसमें दावानल, दावानल का है दाव या जंगल, दाव का मतलब होता है जंगल में आग में लगने वाली आग। आगे है द्वारपाल, तो द्वारपाल का है जो द्वार का पालन या रक्षा करता है, ठीक है। इसी तरह इसमें है अगला दिनों दिन, दिनों दिन का है दिन पर दिन, है ना। एक दिन जैसे आज एक दिन है, कल होके दूसरा दिन आएगा, तीसरा दिन, तो दिन पर दिन ना बोल के हम लोग क्या करते हैं, दिनों दिन शब्द का इस्तेमाल करते हैं।
आगे है इसमें द्विज तो द्विज का है जो दो बार जन्म, दो बार जन्म लेने वाले को द्विज कहते हैं। आगे है इसमें दीक्षित तो दीक्षित का है जिसने गुरु से दीक्षा ली हो। इसी में आगे है अब दित्सा दित्सा का है देने की इच्छा। आगे है इसमें दुराचारी तो दुराचारी का है अनुचित या बुरा आचरण करने वाला, ठीक है। इसी तरह अब आगे है इसमें दूरदर्शी तो दूरदर्शी का है बहुत दूर की बात पहले से ही सोच लेने वाला। और आगे है इसमें अगला दुष्कर तो दुष्कर का है जिसे समझना बहुत कठिन हो, उसको, उसके लिए दुष्कर शब्द का इस्तेमाल करते हैं। आगे है इसमें दुर्दम्य, दुर्दांत या दुर्धुष, दुर्धर्ष, हाँ तो इसका है जिसका दमन कठिन हो, जो को, जिसको जल्दी ना दबाया जा सके, है ना, जिसको ईज़िली आसानी से ना दबाया दबाया जा सके, है ना। कुछ होते हैं ऐसे लोग जो जल्दी घुटने नहीं टेकते, जिनको जल्दी नहीं दबाया जा सकता, उसके लिए ये शब्द इस्तेमाल किए जाते हैं दुर्दम्य या दुर्दांत या दुर्धर्ष। आगे है इसमें दुर्लभ तो दुर्लभ का है जिसको प्राप्त करना बहुत कठिन हो। आगे है इसमें दुष्प्राय, माफ़ कीजिएगा यहाँ पे दुष्प्राय लिखना था जो बाय मिस्टेक दुष्माय हो गया है, ये एक्चुअली में दुष्प्राय है। तो इसका है जो मुश्किल से प्राप्त हो, है ना, जो ईज़िली प्राप्त ना हो सके उसको, उसके लिए दुष्प्राय शब्द का इस्तेमाल करते हैं। आगे है इसमें दुर्गम, तो दुर्गम का है जिसमें जाना या समझना कठिन हो। और इसी में अब आगे है दुर्लंघ्य, तो इसका है जिसको लांघना कठिन हो। आगे है इसमें देवरानी, तो देवरानी का है पति के जो छोटे भाई होते हैं, पति के छोटे भाई की स्त्री या पत्नी। आगे है इसमें देवज्ञ, तो देवज्ञ का है दैव या प्रारब्ध संबंधी बातें जानने वाला, जो दैवी बातें हैं उनको जानने वाले को दैवज्ञ कहते हैं। आगे है इसमें दिवाभिसारिका, तो दिवाभिसारिका का है दिन के समय अपने प्रिय से मिलने जाने वाली नायिका। आगे है इसमें दीर्घसूत्री, तो दीर्घसूत्री का है जो विलंब या टाल मटोल से काम करे, ठीक है। इसी तरह इसमें अब आगे है दशरथी, दाशरथी, तो दाशरथी का है दशरथ का पुत्र। अगला है इसमें दिदृक्षा, दिदृक्षा, तो दिदृक्षा का है देखने की इच्छा। आगे है इसमें द्वि द्विरागमन तो द्विरागमन का है विवाह के पश्चात वधू का ससुराल में दूसरी बार आना। ठीक है, इसी तरह अब इसमें आगे है दत्तक तो दत्तक का है पुत्र। दत्तक पुत्र जो बोल, जिनको बोलते हैं, जो गोद लिया हुआ पुत्र होता है, उसको दत्तक पुत्र कहते हैं। और आगे है इसमें देय तो देय का है जो दिया जा सके। आगे है इसमें दंपति दंपति का है पति पत्नी का जोड़ा या स्त्री पुरुष का जोड़ा। अगला है इसमें दंडनीय तो दंडनीय का है दंड दिए जाने वाला जाने योग्य। और आगे है इसमें देशभक्त तो देशभक्त का है अपने देश से प्यार करने वाला। अगला है इसमें देशद्रोही देशद्रोही का है अपने देश के साथ विश्वासघात करने वाला। अगला है इसमें दैनिक तो दैनिक का है प्रतिदिन होने वाला। जैसे कोई भी काम जो हमारा, हम कोई भी काम हर रोज़ करते हैं उसको बोलते हैं, आम बोलचाल में भी बोलते हैं हमारा दैनिक कार्य है, फला फला है, ऐसा। तो ये हो गया दैनिक। अब इसमें आगे देखते हैं, आगे है इसमें द्रुतगामी या तीव्रगामी, तो इसका है तेज गति से चलने वाला। आगे है इसी में दुर्निवार, तो दुर्निवार का है जिसको रोकना या निवारण करना कठिन हो। जैसे कि कोरोना में हो रहा था, कोरोना को कंट्रोल करना कितना मुश्किल हो रहा था, कठिन कठिन हो रहा था। आगे है इसमें दुर्भेद्य, तो दुर्भेद्य का है जिसे भेदना या तोड़ना कठिन हो। इसी में आगे है दुर्भिसंधि, तो दुर्भिसंधि का है नापाक इरादे से की जाने वाली मंत्रणा या साजिश। अगला है इसमें दुर्भिक्ष, दुर्भिक्ष का है जिस समय बड़ी मुश्किल से भिक्षा मिलती है। और आगे है इसमें पुष्पा दुष्पाच्य, दुष्पाच्य का है जो कठिनाइयों से पचता है। आगे है इसमें दुराग्रह, दुराग्रह का है अनुचित बात के लिए आग्रह। अब आगे है इसमें दिनांकित, तो दिनांकित का है जिस पर दिनांक या तारीख जो है लगाया गया हो उसको दिनांकित कहेंगे। आगे है इसमें दलित, तो दलित का है जिसे सताया गया हो। अगला है इसमें द्विभाषी, द्विभाषी का है दो भाषाएँ बोलने वाला।
जैसे कोई हिंदी इंग्लिश बोलता हो, जैसे कोई फ्रेंच और इंग्लिश बोलता हो, दो लैंग्वेज बोलना, दो भाषा बोलना, उसको द्विभाषी कहते हैं। आगे है इसमें द्विवेदी, तो इसका है जो दो वेदों को जानने वाला हो। अगला इसमें है दृष्टि दोष। दृष्टि दोष का है आँख की बीमारी। अगला है इसमें द्रष्टव्य या दर्शनीय, तो इसका है जो देखने योग्य हो। तो ये था द में, द से जो भी शब्द बनते हैं वो उसके बारे में। अब इसमें आगे हम देखते हैं जो ध से शब्द बनते हैं उसके बारे में। तो इसमें सबसे पहले है धनद। धनद का है धन देने वाला। इसी तरह अगला है इसमें धर्मात्मा। धर्मात्मा का है धर्म में रुचि रखने वाला। आगे है इसमें धर्मशाला। धर्मशाला का है यात्रियों के लिए धर्मार्थ बनाया बना हुआ घर। आगे है इसमें धारीदार। धारीदार का है जिस पर लंबी लंबी धारियाँ हो। इसी तरह अगला है इसमें धीर ललित। तो धीर ललित का है सदा प्रसन्न रहने वाली या कला प्रेमी नायक। इसी तरह इसके, इसमें आगे है धीरोदात्त। धीरोदात्त का है शक्तिशाली, दयालु और योद्धा नायक। जो कोई नायक है जो शक्तिशाली भी है और दयालु भी है, साथ ही वो योद्धा भी है। अगला है इसमें धीरोधत्त। इसका है बहुत चंचल, दुष्ट और अपनी प्रशंसा करने वाला नायक। इसी तरह आगे है इसमें धीवर। धीवर का है मछली पकड़ने या बेचने वाली जाति विशेष। जो लोग मछली पकड़ के बेचते हैं उनको धीवर कहते हैं। इसी तरह इसमें अगला है धुंध। धुंध का है हवा में मिली हुई धूल या भाप के कारण होने वाला अंधेरा। जैसे सर्दी के दिनों में हो जाता है और या फिर बरसात के दिनों में धुंध छा जाते हैं, अंधेरा छा जाता है बिल्कुल उस टाइप से। और आगे है इसमें ध्येय। तो ध्येय का है ध्यान करने वाले योग्य या लक्ष्य। तो ये था ध के बारे में। और इसी तरह अब हम इसमें आगे देखते हैं ना से जो शब्द बनते हैं उसके बारे में। तो इसमें सबसे पहले है नक्सीर। नक्सीर का है नाक से रक्त बहने का रोग, कोई रोग है नक्सीर जिसमें नाक से रक्त बहने लगता है। आगे है इसमें नक्सी, नक्शीख। नक्शीख का है नख से शिखा तक के सब अंग। आगे है इसमें नश्वर। नश्वर का मतलब, नश्वर का है नष्ट होने वाला। इसी तरह आगे है नभचर या खेचर।
तो इसका है नभ मतलब आकाश में विचरण करने वाला। आगे है इसमें नवोदित। नवोदित का है नया उदित हो, नया उदित होने वाला। आगे है इसमें नवजात, तो नवजात का है अभी अभी जन्म लेने वाला। इसी तरह आगे है इसमें नदी मातृक, तो नदी मातृक का है, नदी मातृक का है नदी में सींचा जाने वाला प्रदेश। आगे है इसमें नवांगतुक, इसका है नया नया आया हुआ। अगला है इसमें नागरिक। नागरिक का है नगर में जन्म लेने वाला, ठीक है। इसी तरह इसमें आगे है नास्तिक, तो नास्तिक का है जिसे ईश्वर में विश्वास न हो, उसको नास्तिक कहते हैं। अब इसमें आगे है निराकार। निराकार का है जिसका कोई आकार न हो। और इसी तरह अगला है इसमें निर्भय। निर्भय का है जिसे कोई भय ना हो, ठीक है। इसी में आगे बढ़ते हैं। अगला है निरक्षर। निरक्षर का है जिसे एक अक्षर का भी ज्ञान ना हो या फिर जो एक अक्षर भी ना जानता हो, उसको निरक्षर कहेंगे। अगला है निर्दोष। निर्दोष का है जिसमें कोई दोष न हो। अगला है इसमें निरुपम। निरुपम का है जिसकी उपमा न दी जा सके। अगला है इसमें निर्मम। निर्मम का है जिसके हृदय में ममता न हो। अगला है इसमें निर्दय। निर्दय का है जिसके हृदय में दया न हो। इसके बाद है इसमें निरापद। निरापद का है जिसमें हानि या अनर्थ का भय न हो। अगला है इसमें निष्पाप। निष्पाप का है जिसके हृदय में पाप न हो। अगला है इसमें निशाचर। निशाचर का है निशी में विचरण करने वाला या फिर रात को जो रात के समय में जो विचरण करते हैं उनके लिए निशाचर शब्द का इस्तेमाल करते हैं। अब इसमें आगे है निनिर्मेष। निनिर्मेष का है बिना पलक गिराए हुए। अगला है इसमें निस्तेज। निस्तेज का है जो तेजहीन हो, ठीक है। अगला है अब इसमें निर्भ्रांत। निर्भ्रांत का है एक देश से माल, सॉरी, निर्भ्रांत का है जिसे कोई भ्रम या संदेह न हो। अगला है इसमें निर्यात। निर्यात का है एक देश से माल दूसरे देश में जाने की क्रिया। अब इसमें आगे है निःशुल्क। निःशुल्क का है जिसका कोई शुल्क न लिया जाए। आगे है इसमें निसंग। निसंग का है किसी के साथ संबंध न रखने वाला। इससे आगे है निसंतान। निसंतान का है जिसके कोई संतान न हो। इससे आगे है निस्पृह, तो इसका है जिसे कोई आकांक्षा न हो। इसी तरह इसमें आगे है निस्वार्थ। निस्वार्थ का है जो अपने लाभ या स्वार्थ का ध्यान न रखता हो।
इससे आगे है निंदनीय। निंदनीय का है जो निंदा के योग्य हो। अगला है इसमें निष्काम। निष्काम का है जो कामना रहित हो। आगे है इसमें निश्चिंत। निश्चिंत का है जो चिंता से रहित हो। आगे है इसमें निराधार। निराधार का है जिसका कोई आधार न हो। निराश्रय। आगे है इसमें निराश्रय। तो निराश्रय का है जिसका कोई आश्रय ना हो। अब इसमें है आगे निर्बल। निर्बल का है जिसके पास शक्ति ना हो। अगला है निरंकुश। निरंकुश का है जिस पर किसी प्रकार का अंकुश या नियंत्रण ना हो। इसमें आगे है निरुत्तर। निरुत्तर का है जो उत्तर ना दे सके। अगला है न्यायिक। तो न्यायिक का है जो न्याय जानता है। आगे है इसमें नौकरशाही। नौकरशाही का है शासकीय अधिकारियों का शासन। जो सरकारी अधिकारी जो भी होते हैं, वो जो शासन करते हैं, उनको नौकरशाही कहते हैं। आगे है इसमें नाती लघु। नाती लघु का है जो अति, यानी बहुत छोटा नहीं है, उसको नाती लघु कहेंगे। अब आगे देखते हैं इसमें। आगे इसमें नीति दीर्घ। नीति दीर्घ का है जो बहुत दीर्घ नहीं या बहुत बड़ा नहीं है। इसी तरह अगला है इसमें नृत्य क्या नृत्यकार या नर्तक। इसका है जो नृत्य करता है, जो डांस करता है। आगे है इसमें निस्तेज। निस्तेज का मतलब है जिसमें तेज ना हो। और आगे है इसमें निम्नलिखित। निम्नलिखित का है जो नीचे लिखा गया है। और इसी में अब आगे है निर्विवाद। तो निर्विवाद का है जिसके बारे में मतभेद ना हो। अगला है इसमें निर्वाचक। निर्वाचक का है कि निर्वाचन में अपना मत देने वाला। अगला है इसमें न्यायमूर्ति। न्यायमूर्ति का है उच्च न्यायालय का न्यायाधीश। आगे है इसमें नागरिक। नागरिक का है नगर में रहने वाला। आगे है इसमें निर्वासित। निर्वासित का है जिस देश से, जिसे, जिस किसी को देश से निकाला गया हो, उसको निर्वासित कहेंगे। आगे है इसमें निर्मूल। निर्मूल का है जिसका कोई, जिसका मूल नहीं है। अगला है इसमें निरर्थक। निरर्थक का है जिसका कोई अर्थ ना हो। आगे है इसमें निर्गुण। निर्गुण का है जिसमें जो सतोगुण, रजोगुण और तमोगुण तीनों गुण से परे हो। अगला है इसमें निर्मल। निर्मल का है जिसमें मल या गंदगी ना हो, जो साफ हो, जिसमें कोई गंदगी ना हो। आगे है इसमें नेपथ्य। तो नेपथ्य का है जिस स्थान पर अभिनेता अपना वेश विन्यास करते हैं। तो ये था जो द वर्ग के जो भी शब्द बनते हैं उनके बारे में, इसमें इतना ही। और इसके अगले खंड में हम बात करेंगे प वर्ग के बारे में। Thank you so much for watching. Have a nice.